प्राइमरी लेंस ओपर करने वाले डिवाइस काफी पसंद आते तो आए जानते इस साल के कुछ बेस्ट 48 मेगा पिक्सल वाले बजट स्मार्टपोन के बारे में जो आपकी फोटोग्राफी के सोग को नेक्स लेवल तक लेकर जाते हैं इसमें सबसे पहले नमबर पर है रियल्मी नार्जो 20 4GB रेम और टोसेंट जीबी के इंटरनल स्टोरज के साथ आने वाले इस फोन में MediaTek Helio G85 प्रोसेसर दिया गया है फोटोग्राफी के लिए रियल्मी के इस फोन में ट्रिपल डियर केमरा सेटप मिलता है इसमें 48 मेगा पिक्सल का प्राइमरी केमरा और इसके साथ 8 मेगा पिक्सल का और एक 2 मेगा पिक्सल का केमरा दिया गया है Selfie के लिए इस phone में आपको 8 Megapixel का front camera मिलता है Phone को power देने के लिए इसमें 6000 image की बेटरी दी गई है Phone की कीमत 10,499 रुपे रखी गई है दूसरे नमबर पर Redmi 9 Power 10,999 रुपे की कीमत में आने वाले इस phone में 6.50 का Full HD Plus दिस्पले दिया गया है 4GB RAM के साथ आने वाले इस phone में 64GB और 120GB internal storage का option मिलता है Processor के तोर पर इस phone में Snapdragon 662 दिया गया है Photography के लिए इस phone में आपको quad rear camera setup दिया गया है इसमें 48 Megapixel का primary camera इसके साथ 8 Megapixel का और 2 Megapixel के camera मिलते है तीसरे नमबर पर है Samsung Galaxy M21 Samsung के इस budget smartphone की कीमत 13,999 रुपे 4GB RAM और 12GB के internal storage के साथ आने वाले इस phone में आपको 108.0 by 2340 पिक्सल रिजोल्यूशन के साथ 6.48 का Super AMOLED Infinity-U डिस्प्ले मिलता है इस phone के rear में 3 camera दिये गी है इस phone का main camera 48 Megapixel का है इसके अलावा यहां एक 8 Megapixel का ultra wide angle और 5 Megapixel का depth camera मिलता है Exynos 9611 processor पर काम करने वाला यह phone 6000 mh की बेटरी के साथ आता है तो दोस्तो यह subset top 3 smartphone with 48 Megapixel camera तो दोस्तो आज के लिए इतना है अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो like और share धरूर किजिएगा अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए